अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग एक और ड्रामेटिक एक्टिविटी देखने जा रहे हैं जिसका नाम है Sociodrama, और हम देखते हैं ये क्या है। एक बहुत ही मशहूर साइकोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम है मोरिनो, और उन्होंने आ, इस फॉर्म ऑफ प्ले को एक्चुअली बहुत ही बेहतर तरीके से डिस्क्राइब किया है और ये बताया है कि बच्चों के लिए ये क्यों ज़रूरी है। ये एक क्रिएटिव ड्रामेटिक एक्टिविटी है जिसके अंदर बच्चे जो हैं आ, वो स्क्रिप्ट खुद लिखते हैं, पर बाकी पूरे ड्रामे का स्ट्रक्चर टीचर्स जो हैं वो उन्हें स्ट्रक्चर करके देते हैं। और इस ड्रामेटिक एक्टिविटी के अंदर बच्चे इस किस्म की चीज़ों के ऊपर परफॉर्म करते हैं या प्रिटेंड प्ले करते हैं या स्पॉन्टेनियस प्ले करते हैं आ, जो उनकी सोशल एक्टिविटी से रिलेटेड होती हैं, जो उनकी सोशल लाइफ के प्रॉब्लम्स होते हैं, वो उसको एक्सप्लोर करते हैं कि सोशल लाइफ के बहुत से प्रॉब्लम्स हैं जो हम हर रोज़ इनकाउंटर करते हैं या मुख्तलिफ़ दिनों में इनकाउंटर करते हैं। वो क्या होते हैं, जब हम लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं हमें कैसे मसाइल आते हैं और हमें कैसे उसे सॉल्व करना चाहिए, वो ड्रामाज के थ्रू सीखते हैं। इसके अंदर बच्चे क्या क्या सीखते हैं, वो रिकग्नाइज़ करते हैं, वो इन्वेस्टिगेट करते हैं कि जो हमारे सोशल करेक्टर्स हैं, जो हमारे इश्यूज़ हैं हमारे पास, वो क्या हैं और ड्रामे के थ्रू हम उन्हें कैसे एथिकली, मॉरली और सोशल वैल्यूज़ के मुताबिक रिजॉल्व कर सकते हैं। आ, ये ड्रामेटिक एक्टिविटीज़ कौन सी क्लासेस के लिए बेहतर हैं? ये तमाम क्लासेस में की जा सकती हैं, लेकिन जब हम यंग बच्चों के साथ करते हैं, अर्ली ईयर्स में करते हैं, तो हमें इसका बहुत पॉजिटिव इफेक्ट आता है। बच्चों में एग्रेशन कम होता है, उनकी लड़ाई झगड़े कम होते हैं, उनकी सोशल अंडरस्टैंडिंग बेहतर बन जाती है। सोशल Sociodrama जो है बुनियादी तौर पर, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसके जो स्ट्रक्चर बनाता है वो टीचर बनाता है। टीचर बाकायदा इसकी प्लानिंग करता है, आ, इसका एक फॉर्मल स्ट्रक्चर बनाता है, इसका प्रोसीजर लिखता है और एक ऑर्गेनाइज तरीके से इस एक्टिविटी को बच्चों के पास लेकर आता है। लेकिन आ, इस ड्रामे का स्क्रिप्ट कौन लिखता है? वो बच्चे लिखते हैं। अब इसके अंदर होता क्या है? इसके अंदर होता ये है आ, कि टीचर जब अपनी एक्टिविटी बना लेता है तो वो सबसे पहले आके ब्रेन स्टॉर्मिंग करता है, ये देखता है कि हमारी क्लास में कौन से कॉमन इश्यूज़ हैं, प्रॉब्लम हैं जो बच्चे आपस में सोशलाइज करते हुए इनकाउंटर करते हैं। और उसका बुनियादी मकसद ये होता है कि बच्चों को उन इश्यूज़ से अवेयर किया जाए, उन्हें बताया जाए कि ये आपके रियल सोशलाइजेशन इश्यूज़ हैं और बच्चे उसमें कंस्ट्रक्टिव तरीके से सोचें कि इन्हें हम कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं। किसी भी सोशल इशू को या सोशलाइजेशन के इशू को रिजॉल्व करने का कोई एक बेस्ट तरीका नहीं होता। There may be so many other good ways और हम वो फाइंड आउट करते हैं वाया Sociodrama कि वो क्या है। तो पहला स्टेप टीचर के लिए ये आता है कि वो सब्जेक्ट चूज़ करता है आ, कि मैंने किस सब्जेक्ट पे बच्चों की ब्रेन स्टॉर्मिंग करनी है। वो बच्चों को बैठाता है, वो उन्हें कोई आइडिया देता है, कोई सब्जेक्ट देता है और बच्चे फिर उसके ऊपर खुद एग्जाम्पल्स लेकर आते हैं कि आज हम इस सोशो ड्रामेटिक एक्टिविटी को करते हैं इस इशू के बारे में। एग्जाम्पल हो सकती है बच्चों के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं शेयरिंग से रिलेटेड, या किसी बच्चे को अपने ग्रुप से निकाल देने के बारे में या रूडनेस के बारे में। तो ये वो सोशल इश्यूज़ हैं जो कि हम डे टू डे इनकाउंटर करते हैं अपनी सोशल लाइफ में दोस्तों के साथ।
आ, उसके बाद जब बच्चे सब्जेक्ट खुद चूज़ कर लें, टीचर से ब्रेन स्टॉर्मिंग करके उन्हें उस सब्जेक्ट तक लाता है और फिर उसमें से वो चूज़ करते हैं कि किसको आज हमें Sociodrama में सीखना है, परफॉर्म करना है, एक्सप्लोर करना है। आ, तो उसके बाद वो क्या करता है, वो बच्चों से पूछता है कि जी आप में से कौन वॉलंटियर करेगा और उसमें से दो करेक्टर सामने आ जाएं और वो परफॉर्म करके दिखाएं। हम एक एग्जांपल ले लेते हैं कि दो बच्चे हैं, उनके पास खिलौने हैं और वो बच्चे खिलौने पे लड़ रहे हैं कि ये खिलौने से मैं खेलूँगा या आप खेलेंगे। तो अब उन बच्चों को इस एक्टिविटी को, इस इशू को कैसे रिजॉल्व करना है। सो दो बच्चे सामने आते हैं और वो प्रिटेंड करते हैं कि जनाब वो दो आ, ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने एक ही टॉय से खेलना और फिर वो लड़ते हैं और लड़ने के बाद उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के एक्शन करके बताते हैं कि जनरली ऐसी लड़ाई में क्या होता है। आज जब ये सब कुछ हो जाता है तो इंस्ट्रक्टर उन बच्चों को रोकता है और बाकी बच्चों को जमा करता है और उनसे पूछता है कि इस मसले को कैसे रिजॉल्व किया जाए। बच्चे डिफरेंट किस्म की सजेशन दे सकते हैं। मिसाल के तौर पे कोई बच्चा ये कह सकता है कि आप इसके लिए कोई टाइम रख दें कि इतने मिनट तक आप खेलोगे, इतने मिनट तक आप खेलोगे। कोई बच्चा ये सजेस्ट कर सकता है कि वो बच्चे को सजेस्ट किया जाए कि आप किसी और टॉय से खेल लो। तो बच्चे जितनी भी सजेशंस देते हैं आ, उन सजेशन को सामने रखते हुए बच्चों को कहा जाता है कि अब आप दोबारा हर सजेशन पे परफॉर्म करके दिखाएं कि ये परफॉर्मेंस कैसे होगी। बच्चों को ये कहा जाता है, परफॉर्मर्स को, कि जितनी क्लास के बच्चों ने सजेशंस दिए आप इन्हें परफॉर्म करके दिखाएं। तो वो जो करेक्टर सामने खड़े होते हैं वो उन्हें परफॉर्म करके दिखाते हैं, प्रिटेंड करके दिखाते हैं कि ये कॉन्फ्लिक्ट ऐसे रिजॉल्व हो सकता था। फिर बच्चे मिलके ब्रेन स्टॉर्मिंग करते हैं कि कौन सा मेथड बेस्ट मेथड है इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने का। इसका फ़ायदा क्या होता है? इसका फ़ायदा ये होता है कि बच्चों को मल्टीपल पर्सपेक्टिव मिलता है और उन्हें पता चलता है कि एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के डिफरेंट तरीके होते हैं। आ, ऐसी ट्रॉमेटिक एक्टिविटी में बच्चे इमोशनली भी इन्वॉल्व होते हैं, फिज़िकली भी परफॉर्म कर रहे होते हैं और उनकी पांचों सेंसेस काम कर रही होती हैं जिसके साथ वो इंटरेक्शन करके आपको बता रहे होते हैं कि ये क्या चीज़ें हैं, ये क्या प्रॉब्लम है और हम इस प्रॉब्लम में जब आ जाते हैं तो हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं इनको रिजॉल्व करने की। ये एक्टिविटीज़ बच्चों को आगे फ्यूचर में इस किस्म के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की बुनियादी तौर पे एक फाउंडेशन प्रोवाइड करते हैं, जहाँ ये वो स्किल सीखते हैं, लैंग्वेज सीखते हैं, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना सीखते हैं। तो हम इनको कहते हैं सोशल ड्रामेटिक एक्टिविटीज़।